हेलो दोस्तो कैसे आप सभी तो सभी का स्वागत है आपके अपने यूटुब चैनल डिये स्टैडिक गुरुजी में तो दोस्तो आप सभी के लिए अभी की वीडियो में काफी अच्छी खुश्कवरी है दोस्तो आपके CET एक्जाम को लेकर जो आपका CET का एक्जाम होगा दोस्तो तो उसकी जो फिक्स डेट है वो गोशित कर दे गई है ठीक है दोस्तो तो आप सभी के लिए काफी अच्छी खुश्कवरी है तो आप यहां पे देख सकते हैं आपका जो CET का एक्जाम होगा दोस्तो वो आपका गुरुप C और गुरुप D की बरतियों के लिए CET चार से बारा जून तक होगा तो दोस्तो चार से लेके बारा जून तक आपका जो एक्जाम है वो चलेगा CET का ठीक है और इसमें आप यहां पे देखिए 8.60 लाक ने रिजिस्टेशन फीस भी जमा की सरकारी खजाने में 32 करोड़ से ज़्यादा आए तो इसमें कितने फार CET का एक्जाम का फोरम नहीं बरा है तो आपको एक मौका मिलेगा 15 दिन के लिए पोर्टल खुलेगा आप अपना फोरम बर सकते हैं और दोस्तों आपने पहले फोरम बरे थे उसके अकोर्डिंग अगर आपकी एज और होगी है तो आपको एज में भी छूट मिलेगी ठीक ह तो यहाँ पर देख सकते हैं HSC के चेर्मेन बोपाल सिंग खदरी के अनुशार सरकार ने पिछले दिनों CET को दियान में रखते हुए बरतियां रद की उन बरतियों में आवेदन करने वाले युवाओं को उमर में छूट का प्रवजान होगा चो कि काफी संक्या में ऐसे युवा है जो उमर निकल जाने के बाद पोर्टल पर अपलाई नहीं कर पा रहे हैं ऐसे युवाओं के लिए 15 दिन पोर्टल खुलेगा इन पर वही कराइटेरिया लागू होगा जो बरतियारत करने से पहले था इस साल बरतियों की प्रकरिया CT के एगजाम के बाद के अलावा अन्य बरतियां भी होनी आपके ठीक है तो अपनी त्यारी शुरू करतें और यहां पर देखिए जो पेपर लेगी वह कौन सी कंपनिया आपका पेपर लेगी तो पेपर वाई यहां पर आप देख सकते हैं प्रिक्ष्या का जिम्मा एंटिये को बड़ी चुनोत 22 लाग ने गुरूप सी और डी दोनों के लिए आवेदन किया यानि की 8.22 लाग बच्चों ने ही यहां पर आवेदन किया वह आपके CT पेपर के लिए और CT पेपर आप सभी को पता वी कब होगा ठीक है तो आपका CT का पेपर 4 जुन से 12 जुन तक होगा वाई दमाकेदार ख लेख सकते हैं दोस्तों इधर सब इस्पेक्टर के 1165 पदों पर जोनिंग के लिए DGP को लिखा पत्तर ठीक है और यहां पर देखिए SI बर्ती में 49 चैनितों के बायोमेट्रिक में फिंगर प्रिंट मिसमैच और 19 गैर हाजरी रहे ठीक है तो एक यह बड़ी अपडेट आपके SI एग्जाम को लेकर तो दोस्तों यह थी वाई लेटिस्ट अपडेट आपके CT एग्जाम को लेकर की CT का एग्जाम कब होगा तो सबी को पता अभी कभी बोले थे अपरैल में होगा कभी मई में कभी जून में तो अब यहाँ पे आपकी एक जो डेट है वो बता दी गई है CT एग्जाम की CT का एग्जाम कब होगा तो वाई आप अपनी त्यारी अब अच्छे से कर सकते हैं तो अभी की वीडियो में इतना है थेंक्यू आपका दिन मंगल मैं हो वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक को और कोमेंट करें आपका एक लाइक एक कोमेंट मुझे नेक्स्ट वीडियो के लिए प्रेडित करेगा